Good morning friends, this is Saroj Kaushal. I welcome you all on this channel. कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब अच्छे होंगे। हम कर रहे थे हिमाचल की नदियाँ। पांच नदियाँ बहती हैं हिमाचल में, सतलुज और आपकी सतलुज, फिर Beas, चिनाब, Ravi और सबसे छोटी यमुना। सीक्वेंस में आपको बता दिया। सतलुज और जो चिनाब है आपकी और यमुना है, हम कर चुके हैं। अब Ravi और Beas रहती हैं, तो चलिए फिर देखते हैं Ravi <clears throat> sorry पहले Ravi करेंगे। देखिए Ravi जो है हिमाचल में कितनी एक सौ अट्ठावन किलोमीटर बहती है। कितनी बहती है? एक सौ अट्ठावन किलोमीटर। ये लोकेशन है, मैप इसलिए यूज़ कर रही हूँ ताकि मैप पे क्लियर रहता है कौन सी डिस्ट्रिक्ट में बहती है। देखिए ये आपका कांगड़ा है, ये आपका चंबा है, दो ही डिस्ट्रिक्ट में बहती है। तो आइडिया यहाँ से अभी दे-, देखेंगे तो दिमाग में कहाँ कहाँ कौन कौन सी डिस्ट्रिक्ट के बीच बहती है, ये भी क्वेश्चन आ जाता है कई बार। ये देखिए जैसे मैंने आपको, अ, पहले, अ, चिनाब कराई थी तो वो लाहौल स्पीति और चंबा के बीच में, और यहाँ पे कांगड़ा, लाहौल स्पीति की जगह कांगड़ा आ जाता है, दूसरी रिवर में कांगड़ा आ जाता है। दो, दो में ही बह रही है Ravi भी, ठीक है। तो Ravi सबसे पहले ओरिजिन कहाँ से होता है? सबसे पहला क्वेश्चन जो Ravi का बनता है, ओरिजिन कहाँ से होता है? तो ये बड़ा भंगाल, ये देखिए कांगड़ा में ये लोकेशन है, ये जगह, तो यहाँ बड़ा भंगाल से निकलती है ये Ravi, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा के अंदर। और ये बनती कैसे है, ये भी क्वेश्चन यहाँ पे भादल और तंतागिरी, भादल और तंतागिरी दो ग्लेशियर है जिनके, जिनसे पानी आता है, बड़ा बंगाल में जॉइंट होता है, यहाँ पानी गिरता है और यहाँ बड़ा बंगाल लोकेशन है और यहाँ से आगे ये Ravi का निर्माण होता है। भादल और तंतागिरी, भादल और तंतागिरी बड़ा, बड़ा बंगाल में उनका पानी गिरता है, जिससे, जिससे कौन सी नदी का निर्माण होता है, अ, Ravi नदी का होता है। और ये हिमाचल में एक सौ अट्ठावन किलोमीटर बहती है, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद इसकी अगर मैं बात करूँ, अ, Ravi की, और इसका जो कैचमेंट एरिया है, कैचमेंट एरिया है वो पाँच हज़ार चार सौ इक्यावन स्क्वायर किलोमीटर है, ठीक है, ठीक है, ओके। अ, उसके बाद चंबा टाउन जो, अ, कौन सी नदी है जिसके किनारे चंबा शहर बचा, बसा हुआ है, चंबा टाउन, तो ये Ravi ही है। ये क्वेश्चन भी आता है बहुत बार, मैंने कहीं पढ़ा हुआ है, बहुत मतलब कई बार स्टडी जैसे करते हैं तो बीच में क्वेश्चन देखा है कि कौन सी नदी है जिसके किनारे चंबा शहर बच-, बसा है, तो ये Ravi नदी ही है, ठीक है। <clears throat> और ये, अ, बाद में चिनाब, ये जो Ravi नदी है पाकिस्तान में जाकर चिनाब के साथ, Ravi प्लस चिनाब पाकिस्तान में जाकर दोनों मिल जाती हैं। Ravi और चिनाब जाकर कहाँ मिलती है, पाकिस्तान में मर्ज हो जाती है ये चिनाब नदी के साथ, ठीक है। और ये ही नदी है जो ये पीर पंजाल रेंज है आपकी, ये पीर पंजाल और ये धौलाधार है इधर, मतलब ये पीर पंजाल है तो यहाँ भी, लेकिन डोमिनेटेड यहाँ है, पीर पंजाल चंबा में है, धौलाधार कांगड़ा में हम मेनली जानते हैं, है तो हैं ये पूरे में, बाद में कभी रेंजेस का अगर टाइम लगेगा बताऊंगी, लेकिन डोमिनेटेड अगर मैं बोलूँ, जब भी पीर पंजाल की बात आए हम, हम सीधा चंबा में चले जाते हैं, धौलाधार की बात आए हम कांगड़ा में चले जाते हैं, डोमिनेटेड है, ऐसा तो नहीं है कि रेंज यहीं खत्म हो गई, पहाड़ों की तरह है ना ये, ऐसे घूमती हुई आ रही हैं, लेकिन जहाँ पर ज़्यादा इनका एरिया ज़्यादा कवर कर रही हैं, जहाँ पे ज़्यादा लेंथ है, इसलिए उनको वहाँ से डोमिनेट कर देते हैं, ठीक है। तो पीर पंजाल और धौलाधार को सेपरेट जो नदी करती है वो भी कौन है, आपकी रावी ही है। रावी नदी ही दोनों को अलग करती हैं। रावी नदी का वैदिक नाम परुष्णी है, ये मैं पिछली वीडियो में बताया था, अगर आप नहीं देखे, आपने नहीं देखा है तो रावी नदी का जो वैदिक नाम है परुष्णी है और जो संस्कृत नाम है वो इरावती है। रिप की तरह भी आप याद रख सकते हैं, इरावती परुष्णी, ये संस्कृत नाम, ये वैदिक नेम, जैसे आपको सही लगे आप कर लेंगे, ठीक है। और हम क्या करेंगे, बड़ा बंगाल हो गया, कहाँ से निकलती है रवि, बड़ा बंगाल से निकलती है और परुष्णी इरावती इसकी सहायक नदी है। Third largest river in HP, ठीक है, third largest river in HP, third largest ही है ना, 320 थी सतलुज, एक सौ, दो सौ छप्पन थी Beas, और हाँ थर्ड लार्जेस्ट ही है रावी, क्योंकि इसके बाद चिनाब आती है, फिर आती है यमुना, ठीक है। उसके बाद एक और चीज़, हाँ ये क्वेश्चन भी मैंने एक देखा था कि जो रावी है, ये लोकेशन मैप में नहीं दिया है, मैं बता देती हूँ कि रावी जो है वो डिस्ट्रिक्ट चंबा में कहाँ से एंटर होती है, कांगड़ा जो है में, कांगड़ा से चंबा में कहाँ जाती है, सरहोली, सरहोली कौन सी जगह है, सरहोली नामक जगह है जहाँ से रावी नदी आपके कहाँ, चंबा में एंटर होती है। और खैरी नामक जगह, खैरी ये भी पूछा जाता है, खैरी नामक जगह से पंजाब। अब मैं छोटा सा एक ट्रिक है, ट्रिक क्या मैंने अपने याद करने के लिए बताया, अगर आपको पसंद आता है तो आप यूज़ कर सकते हैं, अदरवाइज प्लीज़ कमेंट को ले, ट्रिक को लेके कोई भी कमेंट ना करें, मतलब नेगेटिव कमेंट खास करके ना करें, क्योंकि मेरा कोई, मैं किसी को मतलब जस्ट अपना शेयर कर रही हूँ, अगर आपको हेल्प करेगा तो मेरे लिए बहुत अच्छी बात है कि हाँ मुझे अच्छा लगेगा, अदरवाइज नहीं करता तो let it be, okay. तो देखिए रावी बड़ा बंगाल से निकलती है, ठीक है, यहाँ पे मैंने बादल दत्तागिरी बताया और यहाँ से मैंने बताया सरहोली जगह, ये मैंने बताया आपको खैरी जगह, कैसे याद रखेंगे अब मैं वो बता रही हूँ, ठीक है। कांगड़ा का रवि, कांगड़ा का रवि से मतलब क्या हुआ कि कांगड़ा से रावी नदी को हम जोड़ रहे हैं, वो आपको नाम हिंट दे रही हूँ मैं, कांगड़ा का रवि, एक सेकेंड मैं लिखूंगी तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ आएगा। कांगड़ा का रवि बड़ा, अभी ये जो बंगाला शब्द है ये किसी कास्ट को इंडिकेट नहीं कर रहा, हमारे में उसको बोलते हैं जो नहाता धोता नहीं है, जो नहाता धोता नहीं, गंदे से रहता है, मतलब हम just for fun, please don't take it serious, ये कोई कास्ट नहीं है, कुछ नहीं है, जस्ट हमारे में लोकल बोलते हैं कि जो नहाता धोता नहीं, गंदा सा मतलब है ना, ऐसे बोल देते हैं हम। तो आ, ये यहाँ यूज़ हो रहा है इसलिए मैं इसको यूज़ कर रही हूँ, ठीक है। आ, बड़ा बंगाला है जो जो होली खेलने होली खेलने चंबा जाता है और खीर खाकर, खीर खाने पंजाब, खीर खाने या खीर खाकर पंजाब, जो भी आपको समझ आए। तो मैंने बताया आपको कहाँ जाता है होली खेलने, ये जाता है चंबा जाता है, यानी कि सरहोली चंबा और खीर खाकर पंजाब चला जाता है। तो पंजाब आप याद रखेंगे, बड़ा बंगाल से निकल रहा है रावी, कांगड़ा का रवि, कांगड़ा से बात हो रही है। देखो पूरी चीज़ इसमें कवर होगी अगर आप समझ पा रहे हैं मैं क्या कहना चाह रही हूँ। कांगड़ा का रवि मतलब कांगड़ा से रवि निकली, ठीक है। बड़ा बंगाल मतलब नहाता धोता नहीं है, होली खेलने जाता है चंबा, सरहोली से अंडर गया चंबा, और खीर खाकर जाता है पंजाब, यानी कि खैरी से गया पंजाब, ठीक है। और पहले मैं आपको बता चुकी हूँ कि रवि एक ऐसा लड़का है, पुरुष है, रवि एक पुरुष है, पुरुष नहीं इसका जो आपका वैदिक नेम है, जो ईरावती नाम की कन्या से क्या करता है, मोहब्बत करता है। आप ऐसे याद रख सकते हैं, रिप या फिर रिप, जैसे रिप होता है ना, रेस्ट इन पीस, जो भी आपको सही लगे। अब मुझे आपको याद करवाने के लिए मैं थोड़ा सा ट्राई कर रही हूँ, so don't feel it awkward, आपको इसको नेगेटिव नहीं लेना है, जस्ट अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो आप इसको पॉजिटिव ही लेंगे, मुझे जहाँ तक समझ आ रहा है। चलो ठीक है, फिर ये हो गया। उसके बाद और क्या बता सकते हैं रावी के बारे में? हाँ, रावी के जो कांगड़ा में हाइड्रो प्रोजेक्ट भी साथ में कर लेते हैं, अलग से नहीं कराऊंगी मैं कोई भी चीज़, सॉरी। ये क्या हुआ अब, एक सेकेंड, हाँ ठीक है। तो देखिए हाइड्रल प्रोजेक्ट की बात करें, हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट जो बड़ा बंगाल में जहाँ निकलता है वहीं पे भी एक हाइड्रो प्रोजेक्ट बनाती है, रावी पे बनता है, 200 मेगावाट का है, जिसको बड़ा बंगाल हाइड्रो प्रोजेक्ट इसी के नाम से है, तो टेंशन ही नहीं है। और चंबा में जो बनाती है, चंबा में तो बहुत सारे, लेकिन फेमस जो है चमेरा वन, चमेरा टू। जो चमेरा वन है जो पहले बन रहा है, मतलब पहला है जो <clears throat> 540 megawatt को याद रखेंगे आप। चमेरा टू, वन वाला बड़ा है, चमेरा टू तीन सौ मेगावाट, तीन सौ मेगावाट। उसके बाद मैं बता देती हूँ, जैसे सर होली मैंने बताया आपको, तो बड़ा स्यूल भरमौर में है एक सौ अठानवे megawatt. Holi hydel project, Holi sir Holi Holi तीन, तीन मेगावाट, ठीक है। हिब्रा हाइडल प्रोजेक्ट ये भी डिस्ट्रिक्ट चंबा में, ऑब्वियसली दो नदी, मतलब कांगड़ा में सिर्फ बड़ा बंगाल है, बाकी जितने भी मैं बता रही हूँ, हिब्रा हाइडल प्रोजेक्ट भरमौर में है 260 मेगावाट, मछेत्री कुथर कुथेड़ ये भी क्या है हाइड्रो प्रोजेक्ट आपके डिस्ट्रिक्ट चंबा में ही है। इंपॉर्टेंट आपका चमेरा वन चमेरा टू ही है इस पे जहाँ तक मेरी नॉलेज में है, और बड़ा बंगाल जो डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में है। तो I hope आपको ये समझ आया होगा। और इसकी लास्ट I think मैंने ट्रिब्यूटरीज नहीं बताई, तो भादल, स्यूल, बैरा, तंतागिरी, चीरचंद नाला, ठीक है। फिर से मैं रिपीट कर रही हूँ, भादल, स्यूल, बैरा, तंतागिरी, चीरचंद नाला, और ठीक है, ये तिस्सा भी छतरानी करके भी आता है, ठीक है, वो सारी इसकी क्या हैं, ट्रिब्यूटरीज हैं, ठीक है, ट्रिब्यूटरीज हैं रावी नदी की। तो ये था रावी का हो गया ये Ravi के बारे में। अब लास्ट हमारी जो बचती है, कौन सी बचती है, एक सेकंड रुकिए। अब बचती है Beas. कौन सी नदी बचती है? Beas. और Beas आपकी ये रही लोकेशन, देखते हैं। चलिए लास्ट नदी है Beas, ये है Beas की कुछ लोकेशन अगर आप देख पा रहे हैं। सबसे पहले Beas का जो <clears throat> हिमाचल में डिस्टेंस है कितना है, दो सौ छप्पन kilometre. Second longest river in Himachal is Beas, ठीक है। वैदिक नेम अरजकिया, किसने अर्ज किया? Sorry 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 sorry, वैदिक नेम अस्किनी, वैदिक नेम आपका अस, एक सेकेंड, अस्कनी चिनाब का है ना, एक एक सेकेंड रुकिए, हमने कर लिया क्या इसको पहले? नहीं, Beas को नहीं किया ना, चिनाब, चिनाब को किया है पहले, और फिर उसके बाद हमने यमुना को किया था, सतलुज किया है, Ravi को किया है, Beas अभी नहीं किया है, ठीक है। तो Beas का है, <clears throat> Beas का जो संस्कृत नाम है वो है विपाशा, पेन कहाँ गया है, रुकिए, विपाशा, विपाशा और अरिजकिया, रिजकिया, ठीक है। ये आपका वैदिक नेम है, ये आपका संस्कृत नेम है, ठीक है, ठीक है। Beas जाकर अर्ज किया, ऐसे वो याद कर सकते हैं, Beas जाकर विपाशा ने अर्ज किया, ऐसे याद कर सकते हैं अगर आपको हेल्प करता है तो, ठीक है। तो दो सौ छप्पन किलोमीटर है। कहाँ से निकलती है ये देखिए आप लोकेशन इसकी, ये लिखा भी है रोहतांग पास, कुल्लू में इसको काउंट करते हैं, कुल्लू में है रोहतांग पास, आप देख रहे हैं लाहौल स्पीति और कुल्लू के बीच में, लेकिन कुल्लू में ही काउंट। कहाँ है रोहतांग पास, क्वेश्चन ये भी आता है, रोहतांग दर्रा कहाँ है, कुल्लू में है, क्योंकि ज़्यादा पोर्शन इसका इस साइड को है इसलिए रोहतांग को इधर ही काउंट किया जाता है। रोहतांग पास से कौन सी नदी निकलती है, Beas निकलती है। रोहतांग या Beas कुंड, Beas कुंड आ गया फिर तो टेंशन नहीं, Beas, Beas कुंड से रोहतांग जो दर्रे से जो नदी निकलती है, Beas कुंड से जिसका ओरिजिन होता है, पीर पंजाल रीजन भी, क्योंकि पीर पंजाल चंबा से आ रही है, तो मैंने आपको बताया कि ऐसे ऐसे घूमते हुए ही आते हैं, एक जगह ही नहीं है कि पीर पंजाल सिर्फ चंबा में ही है। तो रेंज कौन सी पड़ती है, पीर पंजाल रेंज को टच करता है, ये Beas कुंड से निकल रही है, रोहतांग दर्रे से निकल रही है, ठीक है। तो ये आपको चीज़ें कनेक्ट करनी पड़ेगी, ये नहीं कि पीर पंजाल तो चंबा में है, चंबा से निकलती है, नहीं, ये पहाड़ जो आपकी, ये हम रेंजेस की बात करते हैं, ये एक जगह नहीं है, डोमिनेटेड है चंबा में, लेकिन पीर पंजाल में आपको ये बताऊँ अगर ऐसा सिरमौर तक को टच होती है आपकी, धौलाधार भी ऐसे, मतलब ये बीचों बीच पहाड़ियाँ हैं जो पूरे हिमाचल में फैली हुई हैं। तो रोहतांग दर्रे से निकल रही है, Beas कुंड से, पीर पंजाल रेंज से, इतना ही होप आपको क्लियर है। दो सौ छप्पन किलोमीटर इसकी लंबाई है। अरजिकिया इसका वैदिक नेम है, विपाशा इसका संस्कृत नेम है। Catchment area 1200 square kilometre, 1200 square kilometre, ठीक है। अभी देखिए यहाँ से जब ये कुल्लू से निकल रही है, डिस्ट्रिक्ट कुल्लू से निकलती है, तो ये मंडी में कहाँ से एंटर करती है, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है, तो ध्यान से सुनेंगे। मंडी में ये एंटर करती है बजोरा, बजौरा मंडी में करती है बजोरा, यार ये लिख दिया, बजोरा से एंटर करती है मंडी के अंदर, और मंडी से फिर कांगड़ा में एंटर कर रही है। मंडी से, मंडी में बजोरा पूरा ये कवर कर दिया, फिर ये जाएगी कांगड़ा में। ये देखिए ये कांगड़ा में जो लोको, लोकेशन है, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि कांगड़ा में कहाँ से एंटर करेगी। कांगड़ा में एंटर करती है संधोल। कौन सी जगह है कांगड़ा में, ये अगर आप लोकेशन देख रहे हो, संधोल, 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 संधोल नामक जगह से कहाँ एंटर कर जाती है आपकी जो ये आपकी Beas नदी है, संधोल नामक जगह से कांगड़ा में एंटर करती है, मंडी को छोड़ती है। कई बार ऐसा था मंडी लीव मंडी एट, या जब भाई किसी चीज़ में हम सेवन्थ क्लास में जा रहे हैं तो सिक्स्थ को छोड़ रहे हैं ना, है ना, तो यही बात है। तो मंडी को कहाँ छोड़ रही है, कांगड़ा में कहाँ एंटर हो रही है, तो संधोल आपको याद रखना है। मंडी और कांगड़ा के बीच का जो पॉइंट है वो है संधोल, ठीक है, इतना याद। और कुल्लू और मंडी के बीच का जो पॉइंट मैंने बताया वो है बजोरा। आप कंफ्यूज नहीं करेंगे, ये कुल्लू और मंडी के बीच, एम के के बीच बी आ गया बजोरा। अब मंडी और के कांगड़ा के बीच आ गया संधोल। ऐसे करके आप अपने माइंड में फिट करिए इसको कि कैसे आपको याद रखना है, ठीक है। और फिर आता है इसके बारे में और एक चीज़ और थी कि ये जो छोड़ती कहाँ पे है, ठीक है, पंजाब में कहाँ एंटर होता है। अब कांगड़ा से लीव करेगी, कांगड़ा से ये लीव करेगी तो ये लोकेशन है, देखिए मिरथल, मिरथल, मिरथल नामक जगह पे ये क्या कर देती है, आपके कांगड़ा को लीव करती है। तो तीन पॉइंट जो आपकी Beas के लिए इंपॉर्टेंट है, रोहतांग दर्रे से Beas कुंड से निकली, बजोरा से मंडी में जाती है, उसके बाद संधोल से कांगड़ा में एंटर करेगी, मिरथल से पंजाब जाएगी। यहाँ से आप बस लेते जाइए इसको, दिमाग में फिट करते जाइए साथ ही साथ, ठीक है, इतना हो गया। उसके बाद ये फाइनली जाके सतलुज नदी के साथ मर्ज होती है हरी का पतन, फिरोजपुर डिस्ट्रिक्ट पंजाब में। फिरोजपुर पंजाब की एक डिस्ट्रिक्ट है फिरोजपुर, यहाँ पे जाके ये सतलुज के साथ मिक्स होती है। जिस पॉइंट पे मिलती है फिरोजपुर डिस्ट्रिक्ट के अंदर, जिस पॉइंट पे ये मिलती है उसको हरी का पतन बोलते हैं। अब इसकी ट्रिब्यूटरीज की बात करें, जो आपकी Beas है इसकी ट्रिब्यूटरीज की बात करें तो पार्वती, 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 हरला, सैंज, सुकेती, लूणी, बाणगंगा, कांग, ये कांगड़ा में बहती है बाणगंगा, बाणगंगा, ठीक है, बिनवा, चक्की, गज, न्यूगल, देहर। तो Beas, Beas की ज़्यादा ट्रिब्यूटरी है, सतलुज और Beas की ज़्यादा है, लेकिन Beas की ज़्यादा मेंशन की होती है हर बुक में, ठीक है। तो ये I hope आपको हेल्प करेगा। उसके बाद Beas के लिए थोड़ी सी और चीज़ मैं आपको बता दूं जो आपको मुझे लगता है लास्ट में थोड़ा सा बताना चाहिए। हाइडल प्रोजेक्ट और रह गया थोड़ा सा इंपॉर्टेंट, पार्वती हाइडल प्रोजेक्ट। ये देखिए कुल्लू में यहाँ से निकलती है ना, तो यहीं कुल्लू में पार्वती हाइडल प्रोजेक्ट बनाती है। Beas नदी के ऊपर कौन सा प्रोजेक्ट बिगेस्ट इन एचपी, सबसे बड़ा है पार्वती माता सबसे बढ़िया, याद रखना पार्वती प्रोजेक्ट, पार्वती माता सबसे बढ़िया, ऐसे याद रख लेना अपने माता है ना पार्वती। तो दो सौ इक्यावन, दो हज़ार इक्यावन मेगावाट, सॉरी दो हज़ार इक्यावन मेगावाट का प्रोजेक्ट है। लारजी इतनी फेमस है, सैंज हो गया, लारजी जैसे 126 मेगावाट का है, लारजी हाइड्रल प्रोजेक्ट भी इंपॉर्टेंट है इसलिए इसका भी पूरा बता देती हूँ, 126 मेगावाट। उसके बाद अल्यान, दुगन, मलाना, गज। मलाना देखिए सबसे बड़ी पुरानी डेमोक्रेसी है, कुल्लू में है, तो मलाना तो आपको ऐसे ही याद होगा, ठीक है। पौंग डैम, जो पौंग डैम है, पौंग झील है, वो भी आपके इसी पे है। बनेर, पीनवा, लेकिन ये भी बनेर पीनवा की अगर हम बात करें, जब भी नाम आता है ये कांगड़ा में है। कुल्लू में तो फिर मैंने आपको बताया कुल्लू की कौन कौन सी है, पार्वती हाइड्रो प्रोजेक्ट सबसे बड़ा दो हज़ार इक्यावन मेगावाट, सैंज कुल्लू में है, लारजी भी कुल्लू में है, अल्यान दुगन भी कुल्लू में है, मलाना भी कुल्लू में है। कांगड़ा में कौन कौन सी है, गज, पौंग डैम, बनेर, बिनवा, ये कांगड़ा में है। फिर ये आगे मंडी में, कांगड़ा की बता दी मैंने, मंडी की रहेगी। मंडी की आपको बता देती हूँ, मंडी में शानन, शानन देखिए ओल्डेस्ट हाइड्रो प्रोजेक्ट है शानन, जो ओल्डेस्ट सबसे पुराना, सबसे बड़ा पार्वती बताया मैंने, वो भी आपका Beas पे है। सबसे पुराना जो मैंने बताया हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट, वो आपका क्या है, शानन है। और सबसे जो या फर्स्ट कह लीजिए या पहला कह लीजिए या अकेला अन, जो अंडरग्राउंड है वो सतलुज वह डिस्ट्रिक्ट किन्नौर में। तीनों आप थोड़ा सा रिलेट कर लेंगे। शानन 110 मेगावाट है जोगिंदर नगर में, कई बार जगह पूछ ली जाती है मंडी में कहाँ है शानन, बताइए। जोगिंदर नगर कहाँ है, जोगिंदर नगर, यहाँ पे वो क्या रिवेन्यू डिपार्टमेंट का भी क्वेश्चन आता है यहाँ से, जोगिंदर नगर में ही है वो भी, ठीक है। बस्सी, उहल, धोला, धोला सिद्ध, धोला सिद्ध तो ये हमीरपुर में, यहाँ कहीं देखिए थोड़ी सी जगह यहाँ भी क्रॉस होती है ना, ये यहाँ पे धो, धोला सिद्ध हमीरपुर में 60 मेगावाट का ये प्रोजेक्ट बनाती है, ठीक है। उसके बाद और क्या इससे क्वेश्चन आ जाता है, नहीं अभी कुछ और नहीं बचा शायद, सब कुछ बता दिया मैंने, तो आप ध्यान रखेंगे। एक चीज़ मैं जाते जाते थोड़ा सा याद करने का वो मैं मतलब अपनी तरफ से कोशिश करती हूँ, तो जैसे रोहतांग दर्रे से निकलती है तो आप इसको कैसे याद रख सकते हैं, कल तंग होकर पीर को मनाने, लाइन सुनेंगे अच्छी लगती है, एक बार बोल देती हूँ, हेल्प करता है तो कमेंट में बोलेंगे, मैं दोबारा या फिर पॉज करके आप दोबारा इसको रिवाइंड करके सुन लेना, ठीक है। एक बार लाइन बोलती हूँ, कल तंग होकर पीर को मनाने अरिजिकिया Beas कुंड से आई, फिर मंडी से बजोरा, कांगड़ा से संधोल और पंजाब से मिर्थल चली गई, ठीक है। मिर्थ सॉरी मिर्थल से पंजाब चली गई, ऐसे कर लेना आप इसको। देखो कल से क्या हो गया, कल से कुल्लू की बात कर रहे हैं, तंग से रोहतांग दर्रा, जब पढ़ रहे हैं तो हिंट तो आपको मिलना, हिंट से ही काम करेंगे, ये नहीं है कि तंग से रोहतांग कैसे बन गया, अभी रोहतांग तो आपको पहले से पता होगा ना, बस हिंट। कल तंग होकर ना Beas, कल तंग होकर पीर को मंजाने, पीर मतलब पीर पंजाल, अरजिकिया मतलब मैंने आपको बताया अरजिकिया क्या है, इसका वैदिक नेम है, Beas कुंड से आई, है ना, Beas कुंड से आई, कल तंग होकर पीर को मनाने अर्ज़ किया, Beas कुंड से आई, फिर मंडी से बजोरा, है ना, मंडी से बजोरा, मंडी से मतलब मंडी में बजोरा, मंडी में बजोरा बोलेंगे आप उसको, मंडी में बजोरा, कांगड़ा में संदोल, कांगड़ा में संदोल, है ना, मंडी में बजोरा, कांगड़ा में संदोल और पंजाब में मिरथल से चली गई। ऐसे आप याद रखेंगे। तो दो बार इस लाइन को पढ़ेंगे तो पूरा ट्रैक आपके माइंड में फिट हो जाएगा। तो अगर वीडियो अच्छा लगा, नदियाँ हमने सब कर ली है, अगर नई वीडियो देखा तो जाके चैनल पे देखेंगे। तो I hope आपको ये हेल्प करेगा, डेफिनेटली हेल्प करेगा। तो आज का वीडियो यहीं क्लोज़ करते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much for watching.